नमस्कर भाईयों कुछ लोगों को जीवन में पंगे लेनी की आदत होती है वो वहां जाके एक जंडा गाड़ते है जहां कोई नहीं गाड़ता वैसे ये बात सरदारों पे लागो होती है कि एक सरदार एक लाख दे बराबर उन्द है शिरिवाय गुरू जी ने कहा था कि एक लाख से एक लड़ाओं तो वही चीज है कि कुछ बंदे तो इतने खतर ना कर देखिए पूरा सुंसान एरिया आप देख रहे हैं जी पूरा सुंसान एरिया नौइडा का दूर दूर तक कुछ नहीं आ है पर इसमें एक कंपनी ने जंगल में मंगल कर रख है रुबी जी कंपनी के बारे में देखिए अभी शाम का टाइम छे हो रहा है तो यहां से ओफिस चूड़ रहा है तो रुबी जी आपका स्वागत क्या वीचा रहा है इस बंदे के बारे में जी जंगल में मंगल कर दिया थे ने यह वह बिलकुल किस्टने लोगों को रुद्वार ने द दूर दूर तक कि देखिए जो पहले आते हैं या तो विलकुल बरबाद होते हैं या फिर कमाल कर जाते हैं देखिए अभी सबजी उगरी है असपास बगलों में खेती हो रही है सामने देखिए गन्ना लगा हुआ है कि देखिए गन्ने की खेती हो रही है खेतों में आके में आजा तो एक लाखर में मीटर का रेट है तो वह आपके होंसले की बात है कि आप कहां पर चीजों को क्वाडिनेट करते हो देखिए इन्हों ने फैक्टरी बनाई बेसिक इंफ्रस्ट्रक्चर सारा है यहां पर बिजली है पानी है यह सर कबसे कंपनी चालो है अंदाजा कोई आइडिया हो चलिए जी तो यह देखिए नहीं पुरा स्टाफ के लिए बसों के अंतिजाम किया है स्टाफ बसें लेके जाती है लेके आती है तो यह है कि more risk more profit अगर आप कहीं भी जंगल में आप कोई रिस्क लेते हैं तो उसको आ चुटी हो रही है तो स्टाफ जा रहा है 600 बंदे यहां बैठते हैं उन्हें बताया कि और हमें तो यह concept बहुत अच्छा लगा इस शुरू में कहीं भी आप company डाल लो हो तक कोई समस्य आया हो कोई security guard ज्यादा रखने हो इसके बगल में भी एक नई company बन रही है पिल्कुल बड़े सच्छे मिल रहे हैं तीस लाके बढ़ दोई चीजी है यह फैक्टरिया और एक अमन का फ्लाट है तो यह भी sector नोकरी नोकरी मिलगी चोकरी मिलगी तो घर ले लो आपने जिन्दगी सैट हो गई तो देखिए जी मुझे तो यह concept बड़ा अच्छा लगा सब कुछ बड़िया फर्स क्लास फ्रेश एर जब ठक जाओ तो एक बाहर चकर मार जाओ तो जीवन के मज़े मज़े तो दोस्तों अगर आप कहीं भी फर्स्ट वाले हैं फर्स्ट मूवर हैं तो आपकी बल्ले बल्ले है दिखिए यह पेड़ सूख गया कहते ना जंगल में केली लगडी भी नहीं होनी चाहिए तो बाकी पेड़ कट गये थे बिचारा केला रहा गया तो यह टेंशन के मारी सूख गया सड़के बीच ओ बीच आगया बिल्कुल सूख गया तो केले मत रहो लगे रहो या फिर आप में इतना होसल आओगी केली फैक्टरी की तरह की च जिन्दगी में मेरे से गलत काम नहीं हुए बहुत सारे डिसीजन गलत लिए गए दस में से पांच ठीक थे तो पांच गलत थे पर डिसीजन लेते रहो रूबी ची और कुछ कहना चाहेंगी दर्शकों को यही कहूंगे कि होसला मत हारिये और एडवर्ब की तरह खड़े हो